Hello friends, welcome to Nonstop Beauty. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ हल्दी दूध के फ़ायदों के बारे में। इसे कब पीना है, कैसे बनाना है, मतलब कितना दूध में आपको कितना हल्दी ऐड करना है और किस टाइम लेना इसे सही होता है और किसे नहीं पीना चाहिए, ये सारी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। इससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी क्लिक कर लें। सबसे पहले बात कर लेते हैं हल्दी दूध के फ़ायदे से पहले हम बता दें आपको कि आखिर haldi wala doodh लाभकारी क्यों होता है। हल्दी में एंटीबायोटिक गुण होते हैं, साथ ही दूध कैल्शियम से भरपूर होता है। इस तरह जब दूध और हल्दी को एक साथ मिला देते हैं तो इनमें मौजूद पोषक तत्व तो एक दूसरे के गुणों को बढ़ा देते हैं, जिससे शरीर को बीमारियों और संक्रमण से बचाने के साथ ही भरपूर ऊर्जा भी मिलती है। हल्दी में करक्यूमिन कंपाउंड भी होता है जो शरीर को कई रोगों से बचाने में हेल्प तो करता है, लेकिन करक्यूमिन बीमारियों से रोकथाम के लिए फ़ायदेमंद भी होता है, लेकिन इसे एब्जॉर्ब करना शरीर के लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है। इसलिए इसे एब्जॉर्ब करने के लिए ही हल्दी को दूध या किसी और चीज़ में मिला के पीने की सलाह दी जाती है। अब हम बात कर लेते हैं हल्दी के फ़ायदों के बारे में। सबसे पहला पॉइंट है पाचन। पाचन शक्ति को बेहतर बनाने के लिए हल्दी का दूध पीना लाभकारी होता है। दरअसल आंतों को स्वस्थ रखने और पाचन तंत्र को बेहतर करने में हल्दी का दूध लाभकारी माना जाता है। जोड़ों का दर्द, हल्दी का दूध जोड़ों से जुड़ी समस्या के लिए भी अच्छा माना गया है, जो जोड़ों और गठिया के दर्द में भी आराम देता है, साथ ही साथ जोड़ों के सूजन को भी कम करता है। यहाँ तक कि चोट लगने पर भी haldi wala doodh पिया जाता है। थकान और शरीर में आपको जब कमजोरी महसूस होती है तब भी haldi wala doodh लाभकारी होता है। अनिद्रा को दूर करने के लिए भी हल्दी का दूध पिया जाता है। शरीर में नींद से जुड़े हार्मोन के साथ ही नींद की गुणवत्ता में सुधार कर सकते हैं। जिन लोगों को नींद ना आने की समस्या है उन्हें रात में हल्दी का दूध का सेवन करना लाभकारी होता है। इस, इससे रात में नींद ना आने वाली समस्या को सुधारा जा सकता है। धूल मिट्टी व प्रदूषण की वजह से लगातार फीकी पड़ रही स्किन पर चमक लाने के लिए हल्दी का दूध सेवन किया जाता है, या फिर दूध में हल्दी डालकर और रुई भिगोकर फेस पे लगाने से भी चेहरे पे काफ़ी अच्छा चमक आता है। हल्दी दूध पीने से हड्डियां मजबूत और स्वस्थ होती हैं। हड्डियों की मजबूती के लिए कैल्शियम जरूरी होता है और दूध में कैल्शियम भरपूर मात्रा में होता है, इसलिए हड्डियों को मजबूत बनाने और स्वस्थ रखने में हल्दी दूध फायदेमंद होता है। तो नियमित रूप से हल्दी दूध पीने से बढ़ते हुए वजन को भी कंट्रोल किया जा सकता है। Haldi wala doodh सर्दी, खांसी, गले की कफ, बलगम, खराश, जुकाम से राहत दिलाता है। हल्दी युक्त दूध को एंटीवायरल और एंटीबैक्टीरियल गुणों के कारण सर्दी और खांसी को ठीक करने के लिए उपयोगी माना जाता है। दूध में हल्दी मिलाकर पीने से इम्यूनिटी बढ़ती है, जिससे रोगों से लड़ने की क्षमता मिलती है, क्षमता बढ़ती है। Haldi wala doodh पीने से थकान, शरीर में कमजोरी, मस्तिष्क के तनाव को कम किया जा सकता है। आप इसके लिए भी हल्दी का दूध डेली सेवन कर सकते हैं।
अब मैं आपको बता रही हूँ haldi wala doodh बनाना कैसे है, कितना दूध में कितना हल्दी ऐड करके लेना है और इसे लेने का बेस्ट टाइम क्या होता है। तो आपको बनाने के लिए एक गिलास दूध में आधा छोटी चम्मच हल्दी मिलाकर पीना चाहिए, तभी आपको अच्छा फ़ायदा हल्दी का होगा। और इसको लेने का बेस्ट टाइम होता है सोने से पहले, या आप इसे सुबह भी ले सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ मैंने जो भी जानकारी आपको दी है पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिए। आपको ऐसे ही और भी हेल्पफुल वीडियो मिलती रहेंगी। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।